तो बच्चों अब करेंगे हम पहला क्वेश्चन और ये बोल रहा है कि an electric pole is 10 metre height if its shadow is 10 under root three metre in the length, find the elevation of the sun. तो बच्चों काफ़ी इजी है, elevation of the sun, right. तो देखिए सबसे पहले तो एक इलेक्ट्रिक पोल बनाते हैं जो कि है कितना मीटर का, 10 मीटर का, ठीक है, लेट सपोज, ठीक है। और इसकी शेडो जो बन रही है बच्चों वो कितनी बन रही है, 10 under root three metre in length. अब लेंथ पे बन रही है तो ये इसकी लेट सपोज ये हो गई हमारी इसकी शेडो, तो 10 अंडर रूट थ्री मीटर की ये बन रही है। और बोल रहा है find the elevation of the sun. अब सन का एलिवेशन निकालना है तो सिंपल है। अब ये एंगल ऑफ एलिवेशन निकालते हैं सन का। तो देखिए सन का एलिवेशन निकालने की कितना इजी हो जाएगा ये। तो देखो मेरे को परपेंडिकुलर भी गिवन है, मुझे बेस भी गिवन है, सिंपल है। और क्या निकालना है, थीटा निकालना है। तो मैं क्या निकाल सकता हूँ, देखो बच्चों, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले। तो देखो परपेंडिकुलर भी है और बेस भी है, तो मैं क्या लगाता हूँ बच्चों, टेन लगा देता हूँ। तो देखो यहाँ हो जाएगा tan theta equals to perpendicular कितना है बच्चों मेरे पे टेन, और बेस कितना है बच्चों मेरे पे ten under root three. Ten से ये टेन कैंसिल आउट, तो टेन थीटा कितना हो जाएगा वन अंडर रूट थ्री। और one under root three tan की केस में कब होता है बच्चों, जब टेन क्या हो जाता है। अब देखो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, तो ये हो जाएगा tan theta equals to one upon under root three कब होता है बच्चों, जब ये क्या होता है टेन थर्टी डिग्री होता है। तो देखो अब मैं क्या करता हूँ, टेन से टेन काटता हूँ और थीटा की वैल्यू कितने आ जाने वाली है बच्चों, थर्टी डिग्री। तो देखो कितना ईजी हो गया। तो जो angle of elevation of sun होगा, ठीक है, वो कितना होगा बच्चों, थर्टी डिग्री। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन हो गया। करते हैं प्रोसीड नेक्स्ट क्वेश्चन।